Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे besan ke laddu बिल्कुल हलवाई स्टाइल, जो शादियों में मिलते हैं ना, बिल्कुल सेम वैसे लड्डू आज हम बनाकर रेडी करेंगे। और बिल्कुल सही माप के साथ, सही मात्रा के साथ मैं आज आपको कुछ सीक्रेट टिप्स बताऊंगी जो हलवाई यूज़ करते हैं, जिससे हमारे लड्डू में अच्छी शाइन भी आएगी और बिल्कुल सॉफ्ट भी बनेंगे। ये देखिए, मैं आपको लड्डू को तोड़कर दिखा रही हूँ, कितने दानेदार और कितना सॉफ्ट लड्डू हमारा बनकर रेडी हुआ है। तो बिल्कुल सेम ऐसा ही लड्डू आज हम बनाएंगे। तो इसके लिए आपको मेरी पूरी लास्ट तक वीडियो देखनी होगी। तो चलिए आज की रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। besan ke laddu बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन कप बेसन लिया है। बेसन आप कोई भी ले सकते हैं, घर का या मार्केट का। और इसी कप से हम सारा मेज़रमेंट करेंगे। बिल्कुल परफेक्ट मात्रा के साथ आज मैं आपको besan ke laddu बनाना सिखाऊंगी, जिससे पहली बार में ही बहुत अच्छे लड्डू आपके बनकर रेडी हो जाएं। अब मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है और उसी कप से मैंने एक कप घी लिया है, लेकिन अभी सारा घी मैंने यहाँ नहीं डाला है। घी को हम धीरे-धीरे डालेंगे। अब मैंने जो तीन कप बेसन लिए थे वो इसमें मैंने डाल दिए हैं और अच्छे से चलाते हुए लो फ्लेम पे इसे अच्छे से पकाएंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे, तभी जाकर हमारे लड्डू बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनेंगे। ये देखिए सारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब थोड़ा सा घी और इसमें मैं डालूंगी। ये देखिए अभी भी थोड़ा सा घी और बचा हुआ है इसमें। अब इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। besan ke laddu में सबसे मेन चीज़ यही है कि बेसन को बिल्कुल स्लो गैस पे पकाइए, तभी हमारे लड्डू बहुत ही अच्छे शाइन वाले बनकर रेडी होंगे। अब मैं यहाँ सीक्रेट टिप्स बताऊंगी जो हलवाई यूज़ करते हैं। मैंने यहाँ एक बाउल में एक चुटकी हल्दी मिलाकर थोड़ा सा पानी इसमें डाला है। इससे क्या होगा, जो हमारे लड्डू होंगे वो बिल्कुल दानेदार बनकर रेडी होंगे। और ऐसे ही ये देखिए हमारा जो लड्डू का टेक्सचर है, जो पेस्ट है, कितना दानेदार सा बन चुका है। बहुत ही टेस्टी लड्डू हमारे बनकर रेडी होंगे। इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट स्लो गैस पे ऐसे ही पकाते रहेंगे। ये देखिए अच्छे से हमारा जो पेस्ट है लड्डू का बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। गैस का फ्लेम यहाँ बंद कर देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैंने पाउडर शुगर ऐड की है। उसी कप से लगभग डेढ़ कप मैंने यहाँ पाउडर शुगर ऐड की है। आप पाउडर शुगर को थोड़ा सा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा लड्डू का जो पेस्ट है हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब पेस्ट के थोड़ा ठंडा होने के बाद इसके गोल गोल लड्डू बनाएंगे। ये देखिए कितनी शाइन वाला हमारा लड्डू बनकर रेडी हुआ है।
ये देखिए परफेक्ट, बिल्कुल हलवाई स्टाइल, बिल्कुल जो शादियों में मिलता है ना, बिल्कुल वैसा लड्डू हमारा बनकर रेडी हुआ है। सारे लड्डू ऐसे ही हम गोल गोल बना लेंगे और इसे एक प्लेट में सर्व कर देंगे। सबसे मेन चीज़ यही है besan ke laddu में कि आप गैस का फ्लेम लो रखें और धीरे धीरे पकाएं बेसन को, तभी जाकर हमारे लड्डू बहुत अच्छे बनकर रेडी होंगे। अब मैं गार्निशिंग के लिए थोड़े से पिस्ताज कट करके इनके ऊपर लगा रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी डिलीशियस हमारे लड्डू बनकर रेडी हुए हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपके लड्डू कैसे बने। ये देखिए कितने शाइन कर रहे हैं हमारे लड्डू, बिल्कुल हलवाई स्टाइल हमारे लड्डू बनकर रेडी हुए हैं। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंचे। Thank you for watching.